अगर ये वेकेशन 15-20 दिन या एक महीने का हो जाए तो आप क्या सोचते हैं? अभी तक ट्रेडिशनल तरीके से हम स्टाफ कैसे ढूंढते हैं? कोई marketing एग्जीक्यूटिव हो तो बताना, कोई प्रोडक्शन वाले हो तो बताना, कोई डिजिटल marketing वाले हो तो बताना। सारी जिम्मेदारी का टोकरा अपने सर पर रख लेता है। आप ही का विजन आपके business को बड़े लेवल पर ले जाने वाला है। हाय फ्रेंड्स, कितना अच्छा लगता है ना ये बात सुनकर या सोचकर कि चलो कुछ दिन के लिए वेकेशन पर चलते हैं, जॉब में है तो छुट्टी ले लेंगे, business में है तो जैसे तैसे करके मैनेज कर लेंगे। लेकिन अगर ये वेकेशन 15-20 दिन या एक महीने का हो जाए तो आप क्या सोचते हैं? अगर जॉब पर हैं तो आपको टर्मिनेट कर दिया जाएगा, और अगर आप business में हैं तो ऐसा संभव ही नहीं है आपके लिए। क्यों? क्योंकि आपका business पीछे मैनेज कौन करेगा ये समझना बड़ा ज़रूरी है। तो इसके लिए ज़रूरत है अपने business को ऐसे डिज़ाइन करने की कि वो आपके रहने के साथ भी और आपके बिना भी आसानी से चलता रहे। मतलब अपने business को automation पर करने की। अभी business automation सुनकर भी बड़ा खुश हो जाता है हमारा मन, लेकिन डिपेंड ये करता है कि automation होता कैसे है। business के automation को समझने से पहले ये समझना है कि business का मैनेजमेंट कैसे करना है ताकि वो मैनेजमेंट आपके business को automation पर लेकर आए। तो आज हम बात करेंगे business के मैनेजमेंट के बारे में कि किस तरह से हम अपने business को मैनेज करें, जिसमें अलग-अलग छह पहलू हैं। नंबर वन, प्लानिंग। आपकी business को लेकर प्लानिंग क्या है, आप किस तरह से staffing करते हैं, आप staffing करने के बाद कैसे अपनी पावर को डेलीगेट करते हैं, कैसे जो पावर डेलीगेट किया उससे मिलने वाले रिजल्ट को सुपरवाइजिंग करते हैं, और सुपरवाइजिंग के बाद जो रिजल्ट आता है उसको कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं, और ऑर्गेनाइज जो करने के बाद आप किस तरह से उनकी परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं ताकि आप अपने लक्ष्यों को आसानी से हासिल कर सकें। तो आइए इसी विषय पर हम बात करते हैं। तो सबसे पहली बात है business की प्लानिंग, कि हम कैसे प्लान करें अपने business के बारे में। यहाँ पर बहुत महत्वपूर्ण बात है, अगर आप एक business के ओनर हैं तो आप business के ओनर के साथ-साथ business के डायरेक्टर भी हैं। आप ही का विजन आपके business को बड़े लेवल पर ले जाने वाला है। फ्रेंड्स, आपके साथी आपके लिए काम तो कर सकते हैं, पर भविष्य में आपका विजन क्या होगा, आप कैसे आगे बढ़ेंगे और क्या हासिल करना चाहते हैं, ये आपका निर्णय होगा। कि वैसे भी कहते हैं कि अगर आपकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है तो आपको जो पोस्ट मिलती है उसको हम डायरेक्टर कहते हैं। डायरेक्टर का मतलब निर्देशक, जिसका काम निर्देशन देना है, डायरेक्शन देना है। लेकिन आप काम क्या कर रहे हैं? एक सोल प्रोपराइटर की तरह आप अपने business में घुसे हुए हैं, sales में, परचेज में, मैनेजमेंट में, अकाउंट्स में, डिस्पैच में, प्रॉब्लम्स में, आफ्टर सेल सर्विस में, इन्हीं पूरे जंजाल में फंसे रह जाते हैं, जिसकी वजह से आप कभी विजुलाइज ही नहीं कर पाते कि भविष्य में क्या करना है। तो सबसे पहले हमें क्या काम करना है, हमें अपना गोल डिसाइड करना है कि अपने business को लेकर हमारा गोल क्या है। मतलब अगले एक साल में, अगले तीन साल में, अगले पाँच साल में आप क्या अपने business को देखते हैं, किस लेवल पर अपने business को देखते हैं। वो कुछ भी हो सकता है, जैसे टर्नओवर बेस्ड, कि मैं ये कहता हूँ मेरा अगले साल का टर्नओवर करीब दस करोड़ का होना चाहिए, या मैं अगले पाँच साल में अपने तीन साल में टर्नओवर को सौ करोड़ का देखना चाहता हूँ, या मेरे पास आज मेरे business की एक यूनिट है, आने वाले समय में मैं पाँच यूनिट देखना चाहता हूँ अगले तीन साल में, है ना। तो ये आपका गोल है कि आप अपने business को लेकर क्या गोल बनाते हैं, या आप प्रॉफिट के वॉल्यूम को इंक्रीज करना चाहते हैं, या business को एक्सपेंशन पर ले जाना चाहते हैं, या नए प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं, नया मार्केट सर्च करना चाहते हैं, आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, तो आपके business का गोल क्या है सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है। और जब आप अपने business में अपने गोल को डिसाइड कर लें तो उसको हासिल करने के लिए ज़रूरत है आप अपने प्रोसेसेस को डिज़ाइन करें। अब वो प्रोसेस का मतलब क्या है? काम करने की विधि, तरीका। और ये विधि में क्या आता है, जैसे आपका प्रोडक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, मतलब कैसे मटेरियल परचेज होगा, कैसे मटेरियल स्टॉक में रखा जाएगा, कैसे मटेरियल प्रोडक्शन में रॉ मटेरियल के हिसाब से यूज़ होगा, क्या जब वो मटेरियल बन जाएगा तो कितना हम स्टॉक करेंगे और स्टॉक के बाद कैसे आगे उसको डिलीवर करेंगे, और जो बच जाएगा उसको फिर स्टॉक में कैसे मेंटेन करेंगे। इस तरह का प्रोसेस। या sales का प्रोसेस कि सबसे पहले हम क्लाइंट को प्रपोजल भेजेंगे, प्रपोजल के बाद में उसको उसकी डिज़ाइन या रिक्वायरमेंट के हिसाब से चीज़ें भेजेंगे, उसके बाद में कंज्यूमर के रिक्वायरमेंट को समझेंगे, फिर दोबारा हम प्राइस नेगोशिएशंस पर बात करेंगे, फिर डील के लिए क्लोज करने पर बैठेंगे और डील क्लोज करेंगे। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, आपके सारे प्रोसेसेस डिज़ाइन हों। जैसे हम फ्रेंचाइजी करते हैं अपने business में तो उसका प्रोसेस बना हुआ है कि सबसे पहले फ्रेंचाइजी की इंक्वायरी आती है, फिर हम उनको प्रपोजल भेजते हैं, प्रपोजल भेजने के बाद फिर उनका फॉलोअप करते हैं, फिर उनसे मीटिंग करते हैं, मीटिंग करने के बाद एग्रीमेंट पर बात करते हैं, फिर डील क्लोज करते हैं, है ना। डील क्लोज करने के बाद वहाँ सेटअप बनाते हैं, सेटअप बनाने के बाद आफ्टर सेल सर्विसेज देते रहते हैं और उनको सपोर्ट डे बाय डे देते हैं। तो आपको अपने प्रोसेस को डिज़ाइन करना है, क्योंकि जो प्रोसेस आपने डिज़ाइन किया है उसी से आपका सिस्टम डेवलप होगा और लोग आपके लिए जो काम करेंगे वो सिस्टम के अंतर्गत करेंगे। इसका मतलब सबसे पहले आपको अपना गोल डिसाइड करना है, प्रोसेस बनाना है, प्रोसेस के बाद सिस्टम में इंप्लीमेंट करना है। इससे रिलेटेड डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पर दी है, उसको आप ज़रूर देखें। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है staffing. आपको जो भी लक्ष्य हासिल करने हैं उन लक्ष्यों को हासिल करने के लिए आपको ऐसे लोग चाहिए जो आपके लिए काम करें, आपके हिसाब से काम करें, आपके लक्ष्य को हासिल करने में आपकी मदद करें। उसके लिए ज़रूरी है स्टाफ अपॉइंट करना। सबसे पहली बात क्या है, फाइंडिंग, कि आप स्टाफ ढूंढेंगे कैसे। अभी तक ट्रेडिशनल तरीके से हम स्टाफ कैसे ढूंढते हैं, अपने फ्रेंड से बोल दिया, रिलेटिव से बोल दिया, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टाफ से बोल दिया कि कोई marketing एग्जीक्यूटिव हो तो बताना, कोई पीएन हो तो बताना, कोई प्रोडक्शन वाले हो तो बताना, कोई डिजिटल marketing वाले हो तो बताना। तो ये वो ट्रेडिशनल मेथड है। आपको स्टाफ फाइंडिंग करनी है, कैसे कैसे कर सकते हैं, बहुत सारे जॉब पोर्टल्स हैं, बहुत सारी जॉब की वेबसाइट्स हैं, वहाँ पर आप लिस्टिंग करें, जेडी भेजें, वहाँ पर क्या भेजें, जेडी, जॉब डिस्क्रिप्शन, कि आपको किस योग्यता, किस काबिलियत, किस अनुभव के आधार का व्यक्ति चाहिए, क्या क्या उसके पास फैसिलिटी होनी चाहिए, क्या क्या उसको नॉलेज होनी चाहिए, वो सारी जॉब डिस्क्रिप्शन में आप डिटेल भर के जॉब पोर्टल्स पर डालें। या आप कंसल्टिंग कंसल्टिंग एजेंसीज को हायर करें और वहाँ पर जेडी भेजें कि भाई इस इस तरह के हमें एम्प्लॉयज़ चाहिए, उनका हमें हमारे पास उनको इंटरव्यू के लिए भेजें। इंटरव्यू लें, सिस्टम के थ्रू इंटरव्यू लें, इंटरव्यू में अपने business से काम से संबंधित उसके अनुभव के बारे में जानें और अनुभव में अनुभव के बारे में जानने के बाद आप अपने गोल को अचीव करने के लिए क्या-क्या प्लान बना सकते हैं और वो कैसे आपको उसमें मदद कर सकता है उसके बारे में जानें। प्रॉपरली एक इंटरव्यू लें। इंटरव्यू लेना नहीं आता तो आप इंटरव्यू लेने से संबंधित क्वेश्चंस को गूगल पर सर्च करें और उस तरह के प्रश्न पूछें और तब आप आसानी से अपनी जॉब के लिए अपनी ज़रूरत के हिसाब से लोगों को फाइंड आउट कर सकते हैं। फाइंडिंग के बाद है उनकी हायरिंग। आपके पास बहुत सारे लीड्स आ गई, मतलब आपके पास बहुत सारे रिज्यूमे आ गए, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ आपको कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, तो अब उनकी हायरिंग, इंटरव्यू किया आपने, उनको प्रॉपर हायर करें। हायर करने के बाद भी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है वो होती है उनकी ट्रेनिंग। फ्रेंड्स, आपने उस व्यक्ति को अनुभव के आधार पर रखा है, पर वो अनुभव पिछली कंपनी का था। या तो आप उस कंपनी के अनुभव को अपनी कंपनी में इंप्लीमेंट करेंगे या अपने अनुभव के आधार पर उसको ट्रेन करेंगे कि उसका स्टेप्स क्या होंगे, जैसे उसका काम करने का, जैसे काम करने का मेथड क्या होगा, सिस्टम क्या होगा, उसके राइट्स क्या होंगे, उसकी पावर्स क्या होंगी, उसकी ड्यूटीज़ क्या होंगी, ये सारी चीज़ें आप उसको ट्रेनिंग में बताएंगे। प्रोडक्ट की पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे, टेक्निकल इन्फॉर्मेशन, आपकी कंपनी का कल्चर, काम करने का तरीका, है ना, आपका पूरा माहौल, हर तरह से उसको ट्रेन करेंगे। ट्रेन करने के बाद वो एम्प्लॉय आपकी कंपनी में आपके म्यूचुअल गोल को अचीव करने में आपकी मदद करेगा। ध्यान रखिए, कोई भी एम्प्लॉय जब कंपनी में आता है तो स्टार्टिंग में उसका जो एनर्जी लेवल होता है ना, वो बहुत बूस्टअप होता है। क्यों? क्योंकि वो नया नया ज्वाइन किया है। अब ज़रूरत है एक ही तरह के काम को करते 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 वो धीरे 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 बोर होने लगता है और उसका परफॉर्मेंस डाउन जाने लगता है। तो अब ज़रूरत क्या है, उसको टाइम टू टाइम मोटिवेट करने की। अब ये मोटिवेट के लिए आप कंपनी के नए नए प्लान डिज़ाइन कर सकते हैं, नए चैलेंजेस दे सकते हैं, नए नए कॉम्पिटिशन्स कर सकते हैं, मोटिवेशनल प्रोग्राम्स कर सकते हैं, सेमिनार वर्कशॉप्स कर सकते हैं, उनको मोटिवेटिंग वीडियोस दे सकते हैं, sales ट्रेनर्स को बुला के sales की ट्रेनिंग दे सकते हैं, marketing के एक्सपर्ट्स को बुला के marketing की ट्रेनिंग दे सकते हैं, है ना। या उनको किसी तरह की कोई पार्टी देकर या कोई एक, एक कंपटीशन रखकर भी आप उनको मोटिवेट कर सकते हैं कि आप अगर ये अचीव करेंगे तो ये एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा। तो उनको रेगुलर मोटिवेट करना ताकि आपके डिज़ायर्ड रिजल्ट वो प्राप्त हों जो आप प्राप्त करना चाहते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। अगर आप अपने business को automation पर करना चाहते हैं ना, तो सिस्टम प्रोसेस के साथ साथ आपके स्टाफ उस सिस्टम एंड प्रोसेस में ढले हुए हों, जिसके लिए ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और ट्रेनिंग तो तभी देंगे जब आप लोगों को हायर करेंगे। तो अच्छे लोगों को हायर करना, उनको ट्रेन करना और कंपनी में निरंतर आपके विजन को हासिल करने के लिए काम करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है, आपने स्टाफ को ट्रेन भी कर लिया लेकिन कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी डेलीगेट नहीं की। अभी प्रॉब्लम क्या है, स्मॉल स्केल business ओनर क्या करता है, सारी जिम्मेदारी का टोकरा अपने सर पर रख लेता है। जैसे किसी ने मान लीजिए क्लाइंट का फॉलोअप किया, अरे नहीं नहीं ऐसे नहीं होता, ला मैं करवाता हूँ, मैं बताता हूँ कैसे होगा। मतलब हर चीज़ में you are the best, if you are the best you can't delegate your power, if you will delegate your power your employee will do best for you. उसके लिए इंपॉर्टेंट क्या है, right job right people to get desired result. आप सही जॉब के लिए सही प्रोफाइल के व्यक्ति को चुनें। मतलब ऐसा ना हो कि एक ही व्यक्ति से मल्टीपल काम कराने का जो आपका ध्येय होता है ना, उसमें कभी भी रिजल्ट बहुत बढ़िया नहीं आता। एक व्यक्ति मल्टी टैलेंटेड तो हो सकता है पर मल्टी टास्किंग नहीं हो सकता। मतलब मान लीजिए आप अच्छी टेलीकॉलिंग भी कर सकते हैं, आप अच्छी सेल भी कर सकते हैं, आप अच्छा प्रोडक्शन यूनिट भी देख सकते हैं, तो इसको बोलेंगे मल्टी टैलेंटेड। लेकिन वो मल्टी टैलेंटेड व्यक्ति एक बार में एक ही टास्क को तो परफॉर्म करेगा। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास राइट जॉब के लिए राइट पीपल हों, ताकि आप अपने डिज़ायर्ड रिजल्ट को अचीव कर सकें। और राइट जॉब का सिलेक्शन कैसे होगा? जब आप इंटरव्यू लेते हैं तो हर व्यक्ति के थॉट प्रोसेस के हिसाब से ही, काम करने के अनुभव के आधार पर ही, उसकी पास्ट परफॉर्मेंस के आधार पर ही, उसकी हॉबी के आधार पर ही उसको काम दिया जाता है, ताकि वो राइट जॉब राइट पीपल के हाथ में हो और आप अपने डिज़ायर्ड रिजल्ट आसानी से हासिल कर सकें। उसके बाद इंपॉर्टेंट क्या है, मैंने आपको बताया, जैसे कि सबसे पहले हमने प्लानिंग की बात की है, उसके बाद हमने staffing की बात करी है, उसके बाद हमने डेलीगेशन की बात की है। तो डिज़ायर्ड रिजल्ट अगर आपको प्राप्त करने हैं तो आपको प्लानिंग, staffing, डेलीगेटिंग पर काम करना होगा। और नेक्स्ट वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं ना, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, जितना मैंने आपको बताया ना, इसके नोट्स बनाएं, होमवर्क करें इस पर, अपनी कंपनी में इसका इंप्लीमेंटेशन करें, तभी ये वीडियो आपके लिए कारगर हो सकती है। वरना तो एंटरटेनमेंट की वीडियो तो है नहीं, ये वीडियो एक लर्निंग की है, आपको लर्न करना है, लेकिन लर्न करने का अगर आप इंप्लीमेंट नहीं करेंगे तो एक तरह से ये वीडियो आपके लिए वेस्ट हो जाने वाली है। इसीलिए इन तीनों टॉपिक्स को अच्छे से प्रैक्टिस करें, इंप्लीमेंट करें। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे सुपरवाइजिंग, ऑर्गेनाइजिंग एंड मेजरिंग की। और ये तीनों चीज़ें मिलने के बाद आपका business बहुत आसानी से automation पर पहुंच जाएगा। और जब आपका business automation पर होगा तो आप अपनी फैमिली के साथ टाइम एंजॉय कर पाएंगे, आप वेकेशंस पर जा पाएंगे, दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ता, महीने, कई महीने। तो आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हो, क्योंकि बेल आइकन को प्रेस नहीं करेंगे तो अगली वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आएगा। इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, इसीलिए बहुत ज़रूरी है ये काम करना। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr. amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।